नमस्कार दोस्तों, I am sure कि आज सुबह से अगर आपने न्यूज़ देखा होगा तो आपको पता होगा कि जो sensex है, सेंसिटिव इंडेक्स, इसने 60,000 के मार्क को पहली बार क्रॉस किया है। यहां पर आप देख सकते हो Sensex crosses 60,000 for first time as dream run continues on D street, Dalal street basically यहां पर कह रहा है। तो इसके बारे में हम जानेंगे कि एग्जैक्टली इसकी जो जर्नी है वो किस प्रकार से रही है, sensex कैसे होता है। और यहां पर जो एक सबसे बड़ा प्रश्न है, पिछले दो दिन से जो लगातार खबर आ रही थी कि यूएस के अंदर जो वहां की Federal Reserve है, जैसे हमारे यहां पर आरबीआई है, अलग-अलग निर्णय लेती है, तो जो Federal Reserve है उनके द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया गया, उसका इंपैक्ट भारत के ऊपर क्या रहा, जिसकी वजह से अचानक से stock market में फिर से एक बूम देखने को मिल रहा है। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो कि जो sensex है 60,000, इसको बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा इस तरह का ट्वीट किया गया था। और साथ ही साथ आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पर जो UPSC के कोर्सेज हैं और बाकी जितने भी कोर्सेज हैं उसको आप अवेल कर सकते हो बाय डाउनलोडिंग our app या फिर study I Q dot com पर भी जा सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहाँ पर हो क्या रहा है। लेकिन उसके पहले जो sensex है उसको थोड़ा सा आप समझ लो। इसके नाम से ही आप समझ पाओगे सेंसिटिव इंडेक्स, मतलब एक ऐसा इंडेक्स है जिसमें कई सारी कंपनीज आपको देखने को मिलेगी और उसके अंदर कोई भी बदलाव होता है तो एक प्रकार का डायरेक्शन दिखाता है कि मार्केट किस तरफ जा रहा है। देखिए वैसे अगर आप देखोगे जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज क्या है, एक प्रकार का मार्केट है जहां से आप बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हो। क्या बाइंग एंड सेलिंग, जो स्टॉक्स होते हैं, अगर आपको Reliance, Tata, State Bank of India, कोई भी अगर आप शेयर को खरीदना है तो कहीं तो खरीदना पड़ेगा, तो ये एक प्रकार का मार्केट होता है। तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की। इसको बनाया गया था 1875 में, स्टैब्लिश किया गया था और ये एशिया का सबसे ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है, ध्यान रखिएगा। तो आगे चलकर क्या होता है, करीब सौ, 100 साल के बाद 1986 में एक इंडेक्स बनाया जाता है जिसको बोला गया sensex. इसके अंदर बेसिकली अगर आप देखोगे जो टॉप 30 कंपनीज होती हैं, जो 30 बड़ी कंपनीज होती हैं, उसको इंक्लूड किया जाता है। वैसे अगर आप देखोगे तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर हजारों शेयर्स आपको मिलेंगे, बहुत सारे कंपनीज के शेयर आप खरीद सकते हो, लेकिन उसमें से जो टॉप 30 कंपनीज हैं उसको sensex के अंदर रखा जाता है और हर मिनट बेसिस पर आप कह सकते हो इसमें चेंजेस होते रहते हैं। और जैसा मैंने आप बताया कि sensex अगर ऊपर जा रहा है तो ऐसा ज्यादातर आप कह सकते हो कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ज्यादातर जो कंपनीज हैं वो भी आपको ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगी। sensex नीचे जा रहा है, मतलब एक तरह का डायरेक्शन हम पता कर सकते हैं कि देश जो है, देश की इकोनॉमी, जो कंपनीज हैं वो कैसा परफॉर्म कर रही हैं, वो एक इस इंडेक्स से आपको पता चल जाएगा। अब एक और क्वेश्चन आपके मन में आ सकता है कि इसके अंदर जो टॉप 30 कंपनीज हैं वो कौन से क्राइटेरिया के बेसिस पर चुनी जाती हैं। देखिए यहां पर एक कमेटी होती है, S and P B S E index committee, वो पांच क्राइटेरिया को लेती है। मैं इसके ऊपर डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन आप पांच क्राइटेरिया चाहो तो इसको देख सकते हो। और प्रेजेंट में अगर आप देखेंगे तो जो टॉप 30 कंपनीज है जैसे कि Reliance, H D F C bank, H D F C हो गया, इन्फोसिस, आईसीआईसीआई, टीसीएस, ये सभी नाम आपने I am sure कि सुने होंगे। तो ये बड़ी कंपनीज होती हैं जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन बाकी कंपनीज के मुकाबले सबसे ज्यादा होता है। तो ये टॉप 30 कंपनी समय समय पर थोड़ा बहुत बदलाव होता रहता है, हर छह छह महीने पे आप कह सकते हो कि एक दो कंपनीज इसमें से निकल जाती हैं, कई बार नहीं निकलती हैं, सेम चलता है, मतलब जो भी है बदलाव वगैरह आपको समय समय पर देखने को मिलेगा। अब यहां पर क्या हुआ है तो sensex आपको समझ में आ गया, तो sensex की जो वैल्यू है वो आपका 60,000 को क्रॉस कर गई है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो इसी साल जनवरी के महीने में ये 50,000 क्रॉस किया था पहली बार, और विद इन 8 मंथ्स, जी हां 8 महीने के अंदर ही ये 60,000 क्रॉस कर गया। और ज्यादातर जो प्रिडिक्शंस हैं किसी ने ऐसा नहीं लगाया था कि इतना जल्दी ये 60,000 को भी क्रॉस कर जाएगा। तो जो एक्सपर्ट्स थे उनसे काफी पहले ही यहां पर जो है वो क्रॉस कर गया है। अगर आप इसकी पूरी जर्नी देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया 1986 में स्टैब्लिश किया गया, 1990 में पहली बार 1000 का आंकड़ा इसने पार किया था। 2006 में आप सोच के देखो इतना ज्यादा गैप, 1990 से लेकर 2006 लग गए, 16 साल लग गए 10,000 वैल्यू आने में। फिर 10,000 से 20,000 की जर्नी एक साल के अंदर पूरी हो गई। फिर 2015 लग गए 10,000 और आने में, मतलब 30,000 की जर्नी 2015। और फिर 2014-15 के बाद अगर आप देखोगे तो इसकी जर्नी बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ती गई है। नहीं, लेकिन अगर आप 2015 से 19 भी देखो तो 40,000 था, लेकिन ये जो 2019 से 21 तक की जर्नी है, मतलब 40,000 से 60,000 की जर्नी, वो बहुत तेजी से यहां पर आपको देखने को मिल रहा है। और स्पेशली ये जो 50 से 60,000 की हम बात कर रहे हैं वो आपको और भी ज्यादा स्पीड से, मतलब ऐसा कभी नहीं हुआ है और किसी ने शायद ऐसा नहीं सोचा होगा। इनफैक्ट पिछले 30 वर्षों में जो इसकी पूरी जर्नी है, क्या-क्या इवेंट हुए थे वो भी आप अच्छे से देख पाओगे। जैसे कि यहां पर एलपीजी रिफॉर्म आया मनमोहन सिंह जी के जमाने में, हर्षद मेहता, अब बहुत चर्चा होती है आजकल जिस तरह का वेब सीरीज वगैरह आया है पूरा, उसके बाद बॉम्बे ब्लास्ट हुआ, उसके नीचे वजह से नीचे गया, कारगिल वॉर वगैरह हुआ था आपका, न्यूक्लियर टेस्ट वगैरह, तो सैंक्शंस लगे थे, फिर नीचे थोड़ा गया था। इस तरह से उतार चढ़ाव आपको देखने को मिलेगा। 2008 वगैरह का समय आपको याद होगा, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस काफी नीचे चला गया। लेकिन जो कोविड के समय जो एक अद्भुत चमत्कार मैं तो कह सकता हूं, क्योंकि ये, ये शायद कोई सोच नहीं सकता। आप सोच के देखिए कि sensex पिछले साल कितना ज्यादा 40,000 से डिप होके एकदम अचानक से आई थिंक शायद 26,000 कुछ वैल्यू वगैरह आसपास इसके पास आ गया था। उसके बाद आप देखो पिछले एक डेढ़ वर्षों में इट इज जस्ट फिनोमिनल। मतलब ये, ये आप देख रहे हो ना, ये स्पाइक देखो आप, कहीं पर भी कभी भी आपको इतना बड़ा स्पाइक देखने को नहीं मिलेगा। मतलब गजब की जर्नी रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो क्वेश्चन आता है कि कौन-कौन से फैक्टर्स इसके पीछे रहे हैं इसके पूरे जर्नी में। यहां पर स्पेशली जो फोकस है वो जाता है बैंकिंग, मेटल और आईटी स्टॉक। ये जो तीन कैटेगरीज हैं, तीन सेक्टर्स हैं, उतने उसने काफी बड़ा मदद किया है sensex को यहां तक 60,000 लाने में। और यहां पर अगर हम बात करें बैंकिंग जो है one of the biggest boost रहा है आप कह सकते हो। इसके अलावा मेटल स्टॉक में काफी शार्प रैली देखने को मिली है। इनफैक्ट यहां पर जब भी मार्केट ट्रबल में होता था तो उसको बचाने के लिए अगर कोई सेक्टर होता था तो वो होता था आपका IT sector. And let me tell you, अगर आपके पास पोर्टफोलियो है, आप निवेश करते हो, आईटी के स्टॉक्स तो ऐसे स्टॉक्स हैं जो रखना ही चाहिए।
भले ही मार्केट नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, इसको उससे कुछ लगता ही नहीं है, मतलब है ये अपना ही चाल पर चलता है और हमेशा ही आपको ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा। क्योंकि आईटी अगर आप देखोगे, इन्फोसिस, टीसीएस, ये काफी हद तक जो फॉरेन है, फॉरेन में किस तरह का डिमांड वगैरह है उसके ऊपर भी डिपेंड करते हैं और वहां पर डिमांड बढ़ता रहता है और हमारे यहां पर जो स्टॉक्स हैं वो आपके बढ़ते जाएंगे। तो आईटी एक बहुत ही अच्छा चीज है, पिक है जो हमेशा आपको रखना चाहिए। इसके अलावा यहां पर रिसेंटली जो आरबीआई के निर्णय थे, फेवरेबल पॉलिसीज थी, जिसकी वजह से लिक्विडिटी बहुत ज्यादा मार्केट में आ गई है, कैश बहुत ज्यादा है, उसका भी एक बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है। इसके अलावा फेस्टिव सीजन वगैरह आने वाले हैं तो डिमांड राइज हो रहा है। कोविड के नाइनटीन के सिचुएशंस अगर आप देखोगे तो काफी हद तक इंप्रूव हुआ है। जिस तरह की प्रेडिक्शंस लगाई जा रही थी, थर्ड वेव, फोर्थ वेव, ऐसा शायद अब हमें देखने को नहीं मिल रहा है और ऐसा लग रहा है अगर वेव आता भी है तो उससे काफी आसानी से हम निपट लेंगे। और ये सारे कारण आप कह सकते हो कि यहां पर sensex को 60,000 तक लाए हैं। लेकिन यहां पर रिसेंटली मैं दो तीन दिन की बात करना चाहता हूं। देखिए यहां पर रिटेल पार्टिसिपेशन भी बढ़ा है, मैंने पहले भी इसके बारे में बात किया था। पहले रिटेल पार्टिसिपेशन जो अकाउंट है, डीमैट अकाउंट है, पहले 4 लाख हर महीने एवरेज के हिसाब से खुलते थे। आज देखिए यहां पर कितने खुल रहे हैं, करीब 26 लाख पर मंथ, मतलब इतनी बड़ी तेजी आई है। तो रिटेल पार्टिसिपेशन, पहले उतना रिटेल का उतना प्रभाव नहीं होता था। पहले जो इंस्टीट्यूशंस हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, वही लोग मार्केट को अप एंड डाउन ज्यादातर करते हुए देखने को मिलते थे, जो फॉरेन पोर्टफोलियो हो गया, एफ डी, एफ I I वगैरह। लेकिन रिसेंटली देखने को मिला है कि रिटेल पार्टिसिपेशन की वजह से भी मार्केट को काफी बड़ा बूस्ट मिला है। तो जैसा कि मैं यहां पर कह रहा था कि मैं पिछले दो तीन दिन की चर्चा करना चाहता हूं यहां पर Federal Reserve के बारे में। जिस तरह से हमारे देश में आरबीआई है, आपने देखा होगा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठती है हर दो महीने पर, यहां पर उनके डिसीजन आते हैं कि रेपो रेट में क्या होगा, रिवर्स रेपो रेट में क्या होगा, देश की इकोनॉमी का डायरेक्शन किधर जाएगा, उनका, उनका निर्णय क्या है, अकोमोडेटिव स्टैंड है क्या है, आपने देखा होगा मैंने वीडियो बनाता रहता हूं। तो उसी प्रकार से अमेरिका के अंदर भी वहां की जो सेंट्रल बैंक है Federal Reserve, वो भी यहां पर निर्णय लेती है और जिसका प्रभाव पूरे विश्व के ऊपर आपको देखने को मिलता है। तो रिसेंटली भी अभी यही हुआ, एक दो दिन पहले की बात है, यहां पर उनके द्वारा स्टेटमेंट जारी किया गया और उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि we will continue to maintain accommodative stance, मतलब कि एक तरह से आप कह सकते हो कि जो Federal Reserve है वो भी थोड़ा ग्रोथ के ऊपर फोकस करेगा, कि वो भी चाहता है ग्रोथ हो, इसके लिए लिक्विडिटी थोड़ी सी मार्केट में बनी रहेगी। लेकिन इसके साथ साथ एक, एक आप नेगेटिव कह लो या फिर बुरा प्रभाव कह लो, यहां पर काफी समय से अंदाजा लगाया जा रहा था कि क्या Federal Reserve टेपरिंग प्रोसेस की तरफ बढ़ेगा। अब देखो यहां पर अगर आप में से कई लोग इकोनॉमी से रिलेटेड नहीं हैं तो बहुत मुश्किल हो सकता है ये टेपरिंग वाला प्रोसेस समझना। टेपरिंग का अगर सिंपल से अर्थ मैं आपको बताऊं तो अभी क्या हो रहा था ना, क्योंकि अभी, अभी इकोनॉमी नीचे चली गई थी कोविड की वजह से, तो विश्व भर की जितनी भी सेंट्रल बैंक्स हैं वो क्या कर रही थी, मार्केट के अंदर लिक्विडिटी ला रही थी। अब मार्केट के अंदर पैसा कैसे आएगा, जब सेंट्रल बैंक क्या करने लगती है, बॉन्ड को बाई करने लगती है। तो अभी तक क्या हो रहा था कि जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो बॉन्ड को बाई कर रही थी ताकि पैसे को मार्केट में लाया जा सके। तो वो मार्केट में पैसा आ रहा था और उसका बहुत बड़ा हिस्सा जो stock market है उसके अंदर भी आ रहा था और जिसकी वजह से stock market बढ़ता जा रहा था। लेकिन डर अब यहां पर यह था कि काफी लंबे समय से लिक्विडिटी बहुत ज्यादा हो गई है तो इन्फ्लेशन और बहुत ज्यादा ना चला जाए। ये सारे डर को देखते हुए यहां पर अब देखा जा रहा था कि कब Federal Reserve बॉन्ड के परचेजिंग को रोक देगा और यहां पर इंटरेस्ट रेट वगैरह बढ़ाएगा। इसके लिए Federal Reserve ने यह अनाउंस किया है कि वो अगले साल के स्टार्टिंग से हो सकता है कि यहां पर इंटरेस्ट रेट धीरे-धीरे बढ़ाने लगे। अब देखिए, इसका थोड़ा एक नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है। कहने का मतलब है कि अगर लिक्विडिटी कम होगी अमेरिका के अंदर तो अमेरिका से काफी सारा पैसा भारत के मार्केट में भी आ रहा था, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो अगस्त के महीने में 2000 करोड़ रुपए फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स की तरफ से आए थे। अभी सितंबर के महीने में मैं आपको बताऊं तो 12,000 करोड़ रुपए आए। तो रिसेंटली पिछले एक डेढ़ साल में बहुत सारा पैसा भारत के stock market में लगा है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स का। तो अगर वहां पर लिक्विडिटी कम होगी तो पैसा वापस भी तो जाएगा, ऐसा तो है नहीं कि पैसा आता रहेगा। तो ये थोड़ा डर था, लेकिन अभी एक दो दिन से अगर आप मार्केट देखोगे, जैसे कि आप देख सकते हो ये 59,000 के आसपास था और एक दिन के अंदर, कल की ही बात है, थर्सडे को मार्केट करीब 1000 पॉइंट के आसपास बढ़ा था, 900 समथिंग कुछ था, मुझे याद नहीं है, लेकिन इसी के आसपास ये बढ़ा था। और आज भी मार्केट बढ़ ही रहा था, आई थिंक शायद ऊपर नीचे जो, जो भी है चलता रहेगा, आप देख लेना। लेकिन ये बढ़ने का कारण बेसिकली आप कह सकते हो एक फेड, Federal Reserve का जो स्टेटमेंट है वो ये था, और ये इसलिए था क्योंकि उन्होंने एक प्रकार का कंफर्ट दे दिया है कि जो इंटरेस्ट रेट है वो अभी के लिए राइज नहीं करेंगे, अगले साल के स्टार्टिंग से करेंगे। तो ये थोड़ा बहुत कंफर्ट कहीं ना कहीं मार्केट को दिख रहा था और इसी की वजह से ये, ये एक दो दिन में मार्केट बढ़ा है। लेकिन आगे आने वाले समय में यहां पर ज्यादातर यही देखा जा रहा है कि जो हमारे लोकल फैक्टर्स हैं, भारत की डोमेस्टिक इकोनॉमी किधर बढ़ रही है, उसके ऊपर काफी हद तक डिपेंड करेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो कंसेंसस देखो, अभी कंक्लूजन में हम ये कह सकते हैं कि ज्यादातर पार्टिसिपेंट का यही कहना है कि अब जो, जो भी इवेंट होना था इंटरनेशनली वो हो चुका है। अब अगर मार्केट को यहां से फर्दर बढ़ना है तो लोकल फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड होगा, और लोकल फैक्टर्स अभी आप देखोगे तो फेवरेबल हैं, जैसे कि वैक्सीनेशन आप देखिए बहुत तेजी से स्पीड से लग रहा है, कर, एक करोड़ की यहां पर एवरेज हमें देखने को मिल रही है हर दिन। इसके अलावा फेस्टिवल सीजन आने वाला है, दिवाली, दशहरा, तो यहां पर जो कंजम्पशन है वो बढ़ेगा, कंजम्पशन बढ़ेगा, इसके साथ साथ क्रेडिट ग्रोथ भी बढ़ेगा, लोग लोन लेंगे, तो इकोनॉमी एक तरह से रफ्तार में आ जाएगी और इसकी वजह से फर्दर मार्केट इंक्रीज हो सकता है, ज्यादातर पार्टिसिपेंट का यही कहना है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों जहां पर 60,000 sensex हमें देखने को मिल रहा है, तो इसके जो ओवरऑल पूरे पर्सपेक्टिव हैं, पहलू हैं, वो मैंने आपको यहां पर बताने की कोशिश की है। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखिए, अभी मैंने आपसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात की, एशिया का सबसे ओल्डेस्ट है, लेकिन क्या आप बता सकते हो कि जब इसको बनाया गया था, स्टैब्लिश किया गया था, तो इसको कौन से प्रकार का रखा गया था? क्या ये कंपनी के तौर पर स्टैब्लिश हुआ था, partnership firm, limited liability firm या फिर वॉलंटरी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, मतलब किस तरह की कंपनी इसको स्टार्टिंग में बनाई गई थी, ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर जाकर जितने कोर्सेज हैं आप उसको अवेल कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.